Hello friends, welcome to SwigisKitchen. आज मैं आपके साथ choliya यानी कि हरे चने की chaat की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम hara chana लिया है। इसे मैंने एक भगोने में पानी लेके अच्छे से बॉईल कर लिया है। यहाँ हम इसे कुकर में बॉईल नहीं करेंगे। कुकर में बॉईल करने से इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और स्वाद में भी फ़र्क आ जाएगा। और इसके साथ मैंने यहाँ पर लिया है एक प्याज, इसे मैंने कट कर लिया है। एक टमाटर लिया है, इसे भी मैंने कट कर लिया है। एक खीरा लिया है और यहाँ पर एक बॉइल्ड आलू लिया है, इसे भी मैंने कट कर लिया है और आधा नींबू लिया है।
और इसके साथ मैंने यहाँ पर लिया है ये हरा धनिया, इसे भी मैंने बारीक कट कर लिया है। काला नमक यहाँ पर लिया है, chaat masala और ये कुटी हुई लाल मिर्च। चलिए अब हम अपनी रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। चलिए बाउल में सब चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। सबसे पहले मैं इसमें खीरा, टमाटर, प्याज, आलू, ये सब चीज़ें डाल लेते हैं, इन्हें मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया और ये लास्ट में हरे चने, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
ये बहुत ही हेल्दी होता है, खाने में बहुत ही tasty होता है। आप इसे नमक डाल के भी खा सकते हैं, वरना इसकी सब्जी भी बनती है। और वरना आपको chaat की रेसिपी तो मैं यहाँ पे दे ही रही हूँ। ये बहुत ही चटपटा लगता है इस तरीके से बनाकर खाने में।
अब मैं ऐड करूँगी chaat masala आधे चम्मच, काला नमक भी आधे चम्मच। ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है इसको। साथ ही इसको और चटपटा बनाने के लिए हम डालेंगे इसमें कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी स्प्रिंकल कर देंगे अपने हिसाब से, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब ऊपर से इसमें जाएगा हाफ लेमन जूस, इसे भी हम मिक्स कर देंगे। लीजिए हमारी हरे चने की chaat, जो कि हेल्दी भी है और tasty भी है, बनकर तैयार हो गई है। इसे हम एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। लीजिए हमारी हरे चने यानी कि choliya की chaat तैयार है, जो कि हेल्दी भी है और tasty भी है। आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड कमेंट करें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.